एक कौवा बहुत प्यासा था और पानी की तलाश में इधर उधर भटक रहा था अचानक उसको एक घड़ा नजर आया उसे उसके थोड़ा पानी दिखाई दिया उसने अपनी प्यास बुझाने की काफी कोशिश की लेकिन घड़े में बहुत कम पानी होने के कारण पानी पी न सका कौवा ने कुछ सोचा और वह कुछ कंकड अपनी चोंच में भर कर लाया और घड़े में गिराता गया इस तरह मटका कंकडों से भर गया और पानी उपर आ गया अब कोई ने अपनी प्यास बुझाई इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि समस्याओं का सामना करने पर अगर हम सूजबूज और धैर्य के साथ काम लें तो हम उन्हें हल कर सकते हैं कोई ने अपनी समस्या का समाधान बुद्धिमानी से किया और उसकी यह सोचने की क्षमता ने उसकी मदद की यह कहानी हमें यह भी सिखाती है कि हमें कभी भी हार नहीं माननी चाहिए और हमेशा समस्या का एक सकारात्मक हल ढूंडने की कोशिश करनी चाहिए